हेलो दोस्तों लेट नेट उसमें आप लोग का स्वाग है थे और दोस्तों आप सभी लोगों के लिए फिर से एक तगड़ा कंपेरिशन यहाँ पर लेके आ चुका हूँ फुल टेक्नोर वे स्टैल में जहांबर दोस्तों आप लोगों को में Realme 6 और Redmi Note 9 Pro की विच में फुल कंपेरिशन देने वाला हूँ याद रखना है वीडियो को पूरा देखना, skip मत करना और conclusion part बहुत important होता है उसके बाद ही आप अंदाजा लगा सकते कि जो मैं बोलता हूँ, वो मैं सच बोलता हूँ, जूट नहीं बोलता हूँ बाद यह दोस्तों के Redmi Note 9 Pro फिलाल के लिए अब जब मैं शूट कर रहा हूँ, यह लांच नहीं हुआ है, मुझे नहीं पता क्या प्राइस पूर आएगा लेकिन अंदाजा यही है दोस्तों के 10-12-13,000 की रेंज में होगा, Realme 6 13,000 से शुरू होता है, 464 और 15,000 का 6128 अब सबसे पहले दोस्तों शिरवात करते हैं, इनके डिजाइन से, इनके बिल्ड से, तो आपको बता दू, Realme 6 आपको 191 ग्राम का मिलता है, काफी हलका यह फोन है, और 8.9 mm के आपको तिकनेस पर मिलता है, Redmi Note 9 Pro आपको मिलता है, 209 ग्राम का जिहां, ओविसली 5000 इमिच की ब गलास बैक नहीं मिलती है, Redmi Note 9 Pro में आपको गलास बैक मिलता है, Gorilla Glass 5 की प्रडेक्शन मिलती है, तो यह एक अच्छी बात है, जो उसका प्लस पॉइंट है, और दोनों में वैसे आपको अलग-अलग colors यहां पर मिल जाते है, तो आप अपने साब से पिक कर सकते है, और दोनो क्यामेरे का आपको बम बिलता है, जब आप फोन हाथ में लेको तो आपको पता चलेगा, वो आपको Realme 6 में नहीं मिलता है, तो यह थोड़ा design में flaw है, जो आप अगर Redmi Note 10 Pro में आपको गलास बैक मिलता है, तो उसकी build quality थोड़ी बेटर मिलती है, अगर आप उसको Realme 6 से compare करते है, अब दोस्तों बात करते हैं कि यहाँ पर display की अब बहुत मजा आने वाला है, Realme 6 में आपको 6.5 इंच की Full HD Plus की एक पंच होल वाली display मिलती है, यह एक IPS display है, साथ में आपको 20.9 aspect ratio मिलता है, काफी टॉल है, और प्लस आपको Gorilla Glass 3 की यहाँ पर production भी मिलती है, अब जो display दोस experience मिलता है, वो बहुत ही smooth होगा, touch response वगर आपको काफी बढ़िया मिलता है, यहाँ पर Redmi Note 10 Pro में आपको 6.67 इंच की एक बड़ी से display मिलती है, Full HD Plus यहाँ पर भी है, और यह भी आपको IPS display मिलती है, यहाँ पर भी आपको single punch hole display मिलता है, लेकिन यह बीच में है, Realme 6 में आपको side मिलता है, तो यहाँ पर कोई फर्क नहीं है, 20 to 9 aspect ratio है, और साथ में आपको Gorilla Glass 5 की production मिलती है, अब बात दिये हैं दोस्तों कि यह जो display है ना, यह बड़ा तो है, लेकिन आपको सिर्फ 60 Hz refresh rate के साथ मिलता है, तो यह basic standard है, जो Realme 6 में मिलता है, वो 90 Hz है, अब दोस्तों मैंने normally जब इनको use किया, तो obviously performance में मुझे पता चली गया था, कि display का response time में मुझे Realme 6 में ज्यादा fast देख रहा था, जबकि Redmi Note 9 Pro में मुझे वैसा नहीं मिलता है, तो overall display की quality तो दोनों के अंदर आपको अच्छे मिलती है, लेकिन अगर आपको smoothness की बात करता हूँ, तो मुझे Realme 6 यहाँ पर इस मामले में better लगा है, अब performance की बात करते हैं दोस्तों, तो यहाँ पर Realme 6 में आपको MediaDeck Helio G90T वाला processor मिलता है, यह जो processor है दोस्तों, यह थोड़ा पुराना है, लेकिन काफी powerful processor है, Redmi Note 8 जो प्रो आया था, यह उसके अंदर हमें सबसे पहले मिला था, और यह द processor आपको बिल्कुल भी problem नहीं देगा, और यहाँ पर दोस्तों, Snapdragon 720G latest processor आपको Redmi Note 9 Pro में मिलता है, यह भी processor बहुत ही अच्छा है, अच्छे कासे games आप इसमें भी खेल सकते हैं, लेकिन याद रखना है, यह 730 और 730G से slightly lighter version है, जिसको मैं ऐसे ही बोल सकता हूँ, अगर imagine G90T जब 730 और 730G के मुकाबले वाला processor है, तो obviously इस वीडियो में 720G आपको G90T जितना better नहीं मिलता है, G90T आपको performance की मामिले में बहुत ही powerful processor देखने को मिलता है, तो performance की बात करें, तो intense gamer अगर आपे बहुत ज़्यादा game खेलते है, अच्छी performance चाहिए, तो G90T आपके बात है कि box में 30W का उन्होंने fast charger दे दिया, जिसके तुरू आप अपने phone को एक घंटे के अंदर ही full charge कर सकते है, जो इस phone का सबसे बड़ा plus point है, यहाँ पर Redmi Note 10 Pro में आपको 5020MH की बैटरी मिलती है, पहली बार किसी Redmi के phone में आपको इतनी high capacity वाली battery मिलिए, अब battery capacity तो बहु तो धीर्ड घंटे से ज्यादा लग जाता है दोस्तो जब आप इस phone को charge करने बैटे है, तो charging के मामले में दोस्तो realme 6 बहुत fast है और backup के मामले में थोड़ा आपको Redmi Note 9 Pro better मिलेगा, उसके अलावा बात करते हैं दोस्तो आप यहाँ पर camera की तो आपको realme 6 में 64 megapixel quad refacing camera मिलता है और साथ में f1.8 का aperture आपको 4K वीडियो शूट करने मिलता है, super steady mode मिलता है और बहुत सारे आपको camera में उन्होंने features जो प्रोवाइट किये, night mode दे दिया है और बगेरा बगेरा, उसके अलावा 8 megapixel का ultra wide है, 2 megapixel का depth और 2 megapixel का आपको macro मिलता है, उसके अलावा Redmi Note 9 Pro के अंदर आ आपको stabilization मिलता है, उसके अलावा भी बहुत सारे features से night mode बगेरा है, 8 megapixel का ultra wide है, 5 megapixel का macro थोड़ा जादा है और 2 megapixel का depth मिलता है, आप camera के samples के बात करेंगे दोस्तों, आप देख सकते हैं, वैसे दोनों ने ही काफी अच्छा काम किया है, आप देख सकते है, colors बगेरा और details मिलते हैं, लेकिन बात ये के Realme 6 में आपको 64 megapixel sensor मिलता है, तो अगर आप जब photo clicker करके zoom करते हैं, तो जो detail आपको मिलती है, जो शापने से, वो आपको Realme 6 के 64 megapixel में obviously better मिले की, जब आप उसको Redmi Note 9 Pro के 48 megapixel से compare करते हैं, human portrait shots देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर भी कामाल की picture नि तो Redmi Note 9 Pro के अंदर आपको pro color mode मिलता है, जिससे आप अपटे pictures के अंदर और थोड़े colors को add कर सकते हैं, अब ultra wide shots की बात करते हैं, अच्छे कासे ultra wide shots आप यहाँ पर दोनों में निकाल सकते हैं, और वहाँ पर भी आपको dynamic range मिलता है, ultra wide के अंदर वो भी आपको दोनों में काफ बात करेंगे दोस्तों, rear में आपको दोनों में EIS मिलता है, stabilization मिलती है, तो अच्छे कासे आप stable videos यहाँ पर rear camera से इन दोनों phones की निकाल सकते हैं, बात करते हैं दोस्तों, यहाँ पर selfie की तो दोनों में same आपको 16 megapixel की selfie मिलती है, और यहाँ पर portrait, beauty वगरा, सब कुछ मिलता है, full HD video निकालो, और दोनों में आपको EIS वगरा मिलता है, जो quality देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर almost same लगी है, मुझे कोई खास फरक नज़र नहीं आया, कहीं कहीं मुझे Redmi Note 10 Pro की sharp में थोड़ी सी better लगी थी, बाकि Realme 6 में भी देखेंगे, आपको बहुत यह अच्छा मिलता है Edge Detection मुझे कहीं Realme 6 का better लगा था, जो कुछ इस तरह की आपको difference मिलता है, तो यहाँ पर कहीं यह अच्छा था तो कहीं यह अच्छा था, इधर मुझे कोई फरक नहीं रज़र है, और दोनों में आप देखेंगे, आपको अच्छे कासे stable videos मिलते हैं, तो वहाँ पर भी आप आपको काम निकल जाएगा, अब बात करते हैं उन important features की जिसकी बारे में आपको जानना बहुत ज़रूरी है, दोनों में आपको dedicated microSD card का slot मिलता है, तो आप 2 SIM card, 1 extra microSD card दोनों में लगा सकते हैं, वैसे security की बात करते हैं, तो दोनों में आपको side mounted fingerprint scanner मिलता है, और face unlock दोनों में मिलता है, और एकदल same हैं दोस्तो, side mounted बहुत ज़्यादा fast है, दोनों में आपको ये feature मिलता है, तो यहाँ पर मुझा नहीं लगता है, और दोनों में Android 10 मिलता है, और Redmi Note 9 Pro में MIUI 11 मिलता है, Realme 6 में आपको मिलता है, Realme UI, तो हाँ कुछ इस तरीकी की चीज़े, आप वो आपक करता है कि आपको कौन सा UI पसना आता है, वैसे Redmi Note 9 Pro में आपको ऊपर IR blaster मिलता है, जो अकसा Redmi अपने phones में देता है, वो आपको यहाँ पर Realme की phones में नहीं मिल रहा है, उसके अलावा speaker की बात करते हैं, दोनों में आपको ये चे single speaker मिलता है, और almost average quality के दोनों ही मतलब इतना भ के storage का support है, और LPDDR 4X वाले आपको RAM का support मिलता है, तो storage का support और RAM है, वो दोनों में आपको यहाँ पर काफी अच्छा मिल जाता है, सार value की बात करेंगे, तो Realme 6 में आपको head के लिए 1.138 watts per kilogram मिलता है, और body के लिए 0.586 watts per kilogram है, और Redmi के अंदर आपको head के लिए 0.898 मिलता है, body के लिए 0.483, इस बार सार value आपको Redmi Note 9 Pro में कम मिलती है, Realme 6 के मुकाबले, वैसे बात करते हैं, तो दोनों में आपको type C port मिलता है, तो यह चीज़ अच्छी है, जो आपको इस बार Realme 6 में भी जो देखने को मिल रही है, और साथ में आपको दोनों में wideband L1 मिलता है, और सा 90Hz वाली आपको इहाँ पर display मिलती है, जो processor मिलता है, वो बहुत ही ज़्यादा powerful है, उसके अलावाद 30W का fast charger दिया है बॉक्स में, जबकि Redmi Note 9 Pro में आपको 80W का मिलता है, और जो camera है दोस्तों, वो 64 Megapixel वाला sensor है, तो इसी काफे सारे चीज़े हैं दोस्तों, जो Realme 6 में आपक compare करते हैं, तो यही एक मेरा fair और honest opinion था, जो भी था मैं आपको आपकी आख होगा सामने यहाँ पर बता दिया हूँ, इतना ही था दोस्तों वीडियो के इंदर, अगर आपको यह वीडियो पसना है, तो जबरू से वीडियो को लाइक करिए, ऐसी future में हमारे comparisons आते रहेंगे, मिलते आप से लिदू एक डेवडो की साहर त्टल देने विए गरेट देए और गया जिए ए एंद हमारेखए